एक गाउं में बिजली लाइन खराब करके फिर उसे ठीक करने के नाम पर पूरे गाउं से धन उगाही करने वाले दबंगों ने पैसा ना देने पर एक किसान पर लाठी और कुलहाडियों से प्रांगा तक हमला बोल दिया, जिससे किसान गंभीर रूप से घायल हो गया. आपको बता दे कि मामला बचरावान थाना क्षेतर के गाउं भक्तिन खेडा मजरे पश्चिम गाउं का है. घटना विगत 17 मई समय लगभग रात 8 बजे बजे की है. उक्तपूगी राम हरक पुत्र भगवान दीन कोरी ने पुलिस को बताया था कि उनके गाउं में नीरज और धीरज पुत्र गन गनेश बोरिंग मेकेनिक और बिजली मेकेनिक का काम करते हैं. राम हरक ने यह भी बताया है कि उनके गाउं में लगभग साथ खर हैं, सभी लोगों ने कनेक्शन ले रखा है प्रतिपक्षी धीरजव नीरज शातिर किस्म के व्यक्ति हैं अक्सर गाउं की विद्यूत लाइन खराब करके गाउं वालों से उसे बनवाने के नाम पर दश दश बीस बीस रुपे प्रति उपभोकता वसूरते हैं महीने में कम से कम यह कारणामा चार या पांच बार किया जाता है भुक्तपुगी ने आरोप लगाया है कि खटना से एक दिन पहले लाइट खराब होने पर धीरज और नीरज अपने साथ रामचंदर वह फूलचंदर को लेकर उसके पास आये और कहने लगे कि पचास रुपिये दीजिये लाइट बनवानी है इस पर जब भुक्तपुगी राम हरक ने कहा कि भया अभी पांच दिन पहले ही तुम्हें लाइट जुडवाने का पैसा दिया था रोज रोज लाइट खराब नहीं होती है जिस पर निरज और धीरज तथा उसके साथी रामचंदर और फूर्चंद बिगड़ गए और कहा कि पैसा लिये बगेर नहीं जाएगे राम हरक के इंकार कर देने पर लाठी डंडे और कुलहाडियों से लेस चारों दबंगों ने राम हरक के उपर प्रांगा तक हमला बोल दिया जिस से राम हरक का सर फट गया शरीर पर तथा पैर पर कुलहाडियों से किये गए वार से गंभीर चोटे आई है पीडित ने यह भी आरोप लगाया है कि उसकी चीक पुकार सुनकर गाउं के लोग दोड़े अन्यथा विपक्षी गन उसकी जान भी ले लेते बाद में आसपास के लोग और परिजन उसे लाद फांद कर थाना बचनरावा ले गए जहां पुलिस ने महस्धारा 323, 504, 506 के तहट चारों अभीयुक्तों के विरुध प्राथमिकी तो दर्ज कर ली लेकिन काईदे से न तो मेडिकल कराया और ना ही अभीयुक्तों की अब तक गिरफतारी की जा सकी है ताज्युप की बात यह है कि पुलिस ने प्रांगा तक हमले की रिपोर्ट महिश 323, 504 और 506 जैसी मामूली धाराओं में दर्ज किया है तो वहीं अभीयुक्तों की गिरफतारी के लिए पुलिस ने कोई गंभीर प्रयास नहीं किये हैं जिससे हमलावरों के होसले बुलंद हैं और वह प्रायह पीडित को जान से मारने की धमकी देते रहते हैं पीडित जोकी चलने फिरने में असमर्थ है चार लोग उसे उठाकर नित्यक्रिया कराते हैं अपना दुखडा रोते हुए पीडित ने बताया कि अगर हमलावरों पर सक्त कार्यवा ही न करवाई गई तो उसकी जान को खत्रा है पीडित ने प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आधितियनाथ और जिले के न्याय प्रियवर करमट पुलिस अधीक्षक स्वपनल मंगई से मदद की गुहार लगाई है और कहा है कि पुलिस द्वारा दर्ज की गई मामूली धाराओं में F.I.R. में संगीन धाराएं बढ़ा कर अभियुक्तों को तत्काल गिरफतार कर जेल भीजा जाए आए देखते हैं राइबरेली से SK इंडिया न्यूस के लिए रजनीकान तवस्थी की रिपोर्ट जब देते हैं तब दिलन न देते तो पैसे मारते हैं कौन मांगता है नेरज और धिरज जी और पोर्चन और अराम चाहिए जी और लोग जब नहीं देते हैं मारते हैं तो क्या घट ना घटे थुई आपके साथ बस तो बढ़े बढ़े में घटेते साथ क्या है बताओ व जान लेए हमें पुलाडियों लाठियों से मारें जान लेए हम न करें धंगी देते हैं हमको जी दुबार हम भी मारें क्या करने हैं हमारा है तो किसको मारा है अभी हमारे हमको मारा साथ हमारे भाई को मारा हमारी माता जी को मारा साथ जी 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 बहुत मारा साथ हम क्या तो जब आपने फाई आर किया है थानी में तो एसुस आप क्या कह रहे हैं वहां के कुटवाल क्या कह रहे हैं किससे मिले फिर वाँ पढ़े भी नहीं तना हुटाब हम को यानय नजानन देता है अचा आपके इस मामले में क्या मदच चिये आपको उन्हां को जी कही ने दे दाए आपको तो फिर खाने जाए यूद बशसे प्रेक्या १री यह बिढ़ी है